अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं grow pakistan, मैं हूं अशफाक मुश्ताक। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं nextage solutions की जानिब से मुनक़िद किए गए learn and earn fest twenty twenty three में, जिसमें बहुत सारे जो है फेमस पर्सनैलिटीज़ और सेलिब्रिटीज़ ने शिरकत की है और साथ में यूथ बहुत ज़्यादा तादाद में मौजूद है। ये यहाँ पर क्या करने आए हैं, स्पीकर्स की क्या राय है इस इवेंट के हवाले से और क्या आइंदा ऐसे इवेंट होने वाले हैं, आपकी इस सारे इवेंट से रिलेटेड और आपके कैरियर बिल्डिंग में इसकी क्या अहमियत है, ये जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आप इससे मुस्तफ़ीद हो सकें और अपनी ऑनलाइन लर्निंग का आगाज़ कर सकें। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं?
मैं ठीक अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह। मैम, सबसे पहले बताइएगा learn and earn fest पे आके आपको कैसा लगा, क्या आपकी तासुरात हैं, क्या समझती हैं इसके बारे में?
अ, बड़ा अच्छा फेस्टिवल है ये, बहुत अच्छा फेस्ट है। मेरा ख्याल है इस तरह की एक्टिविटीज़ होती रहनी चाहिए।
हम्म
इससे हमारी यूथ जो कि आज के इस दौर में जो है डिसहार्ट हो जाती है, डिप्रेशन में चली जाती है, जिन्हें लगता है कि शायद उनके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं है लर्निंग की, अर्निंग की, तो इस तरह के फेस्ट मेरा ख्याल है होने चाहिए।
हम्म हम्म
ये हमारे नौजवानों के लिए एक लर्निंग का बहुत अच्छा मौका है। और नो डाउट आपको पता है आजकल डिजिटल दौर है, डिजिटल तरीके से सब लोग अर्निंग कर रहे हैं।
और उसके साथ जिस तरीके से और और ख़ुसूसन जो इन्फ्लेशन के जो हालात हैं, बिल्कुल जी।
नो डाउट नो डाउट एक बंदे की कमाई से तो मेरा ख्याल है घर चलता ही नहीं है।
हम्म
और आजकल का दौर यही है कि हम अपनी यूथ को जितना ज़्यादा मोटिवेट कर सकें, उन्हें जितना ज़्यादा सिखा सकें, ये इससे बेहतरीन चीज़ मेरा ख्याल है हम अपनी यूथ को कुछ नहीं दे सकते।
हम्म और हर घर में एटलीस्ट एक डॉलर कमाने वाला होना चाहिए।
डेफिनेटली आजकल अगर आपने, मैं कह रही हूँ कि <laughs> टमाटर, आलू, प्याज के जो रेट हो गए हैं ना, आपने इनसे बचना है या अपने आपने घर को, अपने आप को डिप्रेशन से दूर रखना है, तो मेरा ख्याल है हर घर में एक नहीं दो से तीन डॉलर अर्नर होने चाहिए।
जी, एक तो बहुत शुक्रिया बुलाने का। और यहाँ I think देखें, यूथ को इनकरेज करना बहुत ज़रूरी है और ख़ास तौर पे आजकल के हालात में। तो I appreciate कि आप लोग ये एफर्ट कर रहे हैं, एक्टिविटी कर रहे हैं, ताकि हम अपने यंगस्टर्स को, क्योंकि हम बहुत हम यूथ बल्ज वाली एक कंट्री हैं, हमारे यहाँ यंग लोग ज़्यादा हैं, सत्तर फीसद लोग जो हैं वो तीस साल से कम उम्र के हैं। तो इन मुश्किल हालात में जब जहाँ से पाकिस्तान गुजर और दुनिया भी इस वक्त एक डिप्रेशन में से गुजर रही है, तो इन हालात में इनको इनकरेज करना, इनको मोटिवेट करना बहुत ज़रूरी है और ख़ास तौर पे जो कटिंग एज नई टेक्नोलॉजीज़ हैं उसके ऊपर करना। तो इसलिए I think this is a perfect opportunity और बहुत अच्छी आपकी ये इनिशिएटिव है कि आप लोग लोगों को इनकरेज करें।
तासुरात बहुत अच्छे हैं। जिस तरह से हमारे कंट्री की सिचुएशन चल रही है, तो मेरा ख्याल है कि नौजवानों को इस तरह की ट्रेनिंग देनी चाहिए।
हम्म जी जी। हम्म
और अब वो वक्त बदल गया है कि पहले ये होता था कि बेटा बाप की दुकान पे बैठ जाता था, अब आपको अपने लिए ख़ुद से अपनी फील्ड जो है, अपना जो रास्ता है, उसको ख़ुद से तलाश करना है।
हम्म हम्म
तो मेरे ख्याल से एक बहुत अच्छी काविश है, क्योंकि पाकिस्तान में अभी तक सिर्फ चंद लोग हैं जो online earning कर रहे हैं, जो इंटरनेशनली जिन्होंने अपना नाम बनाया।
जी जी।
तो अगर उन लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करके दूसरे लोगों को ट्रेनिंग दी जाए, उनको भी इस तरफ राग़िब किया जाए, तो बहुत अच्छा पोटेंशियल हमें मिल सकता है।
हम्म हम्म जी। हम्म।
हाँ बेटे, मैं तो पाकिस्तान को बदलते हुए देख रहा हूँ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी नौजवान जो हैं दुनिया भर की कौमों के नौजवानों से ज़्यादा बासलाहियत हैं और उन्होंने साबित भी कर दिया है कि वो दुनिया में फ्रीलांसिंग में तीसरे नंबर पे हैं बगैर किसी सर सरपरस्ती के। तो इस तरह की एक्टिविटीज़ बहुत ज़रूरी हैं कि आप लोगों को बताएं कि आप सीख के कमा सकते हैं और जितनी जल्दी आप ऑनलाइन कमा सकते हैं पाकिस्तान में डॉलर आने चाहिए ताकि पाकिस्तान की जो मईशत है वो मजबूत हो। तो मैं समझता हूँ ये सिर्फ इवेंट नहीं है, ये एक तरक्की का दरवाज़ा है जो आप लोग खोल रहे हैं। तो मैं इस्लामाबाद इस इवेंट के लिए आया था क्योंकि हमारा भी फ्यूचर फेस्ट के नाम से इवेंट हुआ था लाहौर में ही, एक्सपो में, और उसके नतीजे में दो सौ मिलियन डॉलर के मुआहदे बाहर की कंपनियों के पाकिस्तानी कंपनियों के साथ हो गए। तो अगर प्राइवेट सेक्टर में इस तरह के मुआहदे हो जाएँ और पाकिस्तान में इस तरह से पैसे आना शुरू हो गए तो मुझे यकीन है कि नौजवान ही पाकिस्तान को बचा सकते हैं। तो इसलिए इस तरह के इवेंट्स बहुत ज़रूरी हैं। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ इसके ऑर्गेनाइज़र्स को, जो कि नेक्स्ट क्या उनका है, नेक्स्ट एज, हाँ हाँ, और ग्रो मोर का भी शुक्रिया कि आपने आ, मेरे मुझसे पूछा।
देखिए, ये शहजाद साहब ने जो इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया है, बड़ा शानदार, बड़ा कमाल का है। मुझे देख के बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। उन्होंने बच्चों को लेके आए हैं जो कि अब आने वाले दौर में हमारे इंशाअल्लाह लीडर बनेंगे। तो उनको हमेशा अपने बड़ों से, अपने जो एक्सपीरियंस पर्सन है, उनसे सीखना चाहिए कि उन्होंने क्या क्या गलतियाँ की, क्या क्या चीज़ें उनकी बेहतर थी, ताकि आने वाले दौर में वो हमारे लिए बेहतर हो सके। और वैसे भी जो मुल्की हालात हैं, उसकी सबसे एक बड़ी रीज़न ये भी है कि हमारे मुल्क में बिज़नेस बहुत कम है। हमारे मुल्क में शायद हो सकता है कि वन परसेंट लोग बिज़नेस करते होंगे, नाइन्टी नाइन परसेंट लोग जॉब करते हैं। और वर्ल्ड वाइड जो रेशो होती है, वो तकरीबन टेन और नाइन्टी की होती है। अमेरिका में भी टेन दस फीसद लोग बिज़नेस करते हैं, नब्बे फीसद लोग जॉब करते हैं। लेकिन हमारे मुल्क में बिज़नेस की रेशो एक परसेंट है। इसको हमने मज़ीद दस परसेंट तक लेके जाएंगे।
ये मुझे तो एनर्जी मिली। मैंने अंदर अपनी बात में भी कहा कि मुझे यहाँ आके इंकरेजमेंट हुई कि पाकिस्तान का फ्यूचर बहुत अच्छा है। बहुत सारे ऐसे लोग जिनको हम नहीं समझते थे कि वो किसी काम के हैं, कहीं दूसरे शहरों में हमारे गुमनाम सिपाही आप यूँ कह सकते हैं, जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह पे पैसा कमा रहे हैं, कुछ एफर्ट कर रहे हैं, और उनकी पढ़ाई भी कोई ऐसी नहीं है कि जिसको हम कहें कि जी हमारे कहीं वो बहुत डिग्री होल्डर्स हैं या जिनको हम अप टू the mark और किसी बड़े स्टैंडर्ड्स पे गिन सकें, लेकिन कर रहे हैं। मुझे तो बहुत अच्छा फील हुआ और मैं ये प्लेयर बल्कि प्राउड फील कर रहा हूँ यहाँ खड़ा होके कि मैं ऐसी जगह पे आया जहाँ पे पाकिस्तान का फ्यूचर को हम देखते हुए मैंने अंदर एक एडवाइस दी है, कुछ लोगों से मशवरा किया है कि फ्यूचर में हम इसमें क्या रोल अदा कर सकते हैं, हम इस अपने किसी सेटअप में, अपने किसी बिज़नेस में इसको कैसे मज़ीद आगे लेके चल सकते हैं।
अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम जनाब।
नाज़रीन, हमारे साथ Ejaz bukhari साहब मौजूद हैं और सर आपके बारे में, आपके नज़रिए में ये जो learn and earn fest है, इसकी क्या अहमियत है, आप इसको कैसा देखते हैं?
देखिए, बुनियादी तौर पर आप इसके टाइटल पर ही अगर गौर करें तो आपको अंदाज़ा होता है कि लर्न और अर्न, यानी आप सीख ही ये रहे हैं कि आपने कमाना कैसे है, आप सीख ही ये रहे हैं कि आपने इंस्पायर करने अर्निंग के हवाले से लोगों को।
जी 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 हम्म हम्म
तो इस हिसाब से तो मैं समझता हूँ एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का ये फेस्टिवल है और इसको ऑर्गेनाइज़ किया ज़ाहिर है मिर्ज़ा साहब ने, तो I am really grateful to him, क्योंकि आज की इस नौजवान नस्ल को सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की इस वक्त ज़रूरत है वो ये है कि दुनिया तो खुली हुई है, कमाने के रास्ते भी खुले हुए हैं, और अगर आप अभी से एक बच्चे को कमाने के रास्ते पर डाल लेंगे तो वो एक दो बरस ही उजाड़ेगा।
जी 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 हम्म। और इसको सर वैसे भी एक मिथ समझा जाता है हमारी फील्ड में, लोगों में, आम जनता में देखा जाता है कि ये जैसे online earning एक मिथ है, नहीं स्कैम है, नहीं होता। तो शहजाद साहब ने तो इसको एक इवेंट करके लोगों को दिखा दिया कि ये किया जा सकता है।
जी, बता दिया कि हाँ, नहीं, ऐसे बिल्कुल मिथ नहीं है, क्योंकि ख़ुद हम लोग भी अर्निंग करने वालों में से जो ऑनलाइन अर्न कर रहे हैं और हमसे जुड़े कई लोग हैं जो अर्निंग कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये मिथ तो रही नहीं है।
जी जी हम्म जी जी हम्म जी
और इसको मिथ सिर्फ वही कर रहे हैं जो शायद या तो करना नहीं चाह रहे या फिर अपने हिस्से का किरदार नहीं अदा कर रहे।
अच्छा, grow pakistan का मैं शुक्रगुजार हूँ कि बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं और इस तरह के जो इवेंट्स हैं वो असल में ना एक तहरीक पैदा करते हैं लोगों में।
जी
लोगों को एक इंस्पायरेशनल पर्सनैलिटीज़ चाहिए होती हैं जिनसे वो इंस्पायर हो सकें।
हम्म हम्म
जब आप ऐसी पर्सनैलिटीज़ को देखते हैं फिर आपका भी दिल करता है कि आप वैसे बनें।
हम्म
इसके अलावा कुछ आइडियाज़ मिल जाते हैं और जो लोग सक्सेसफुल हैं वो अपनी प्रैक्टिसेस शेयर करते हैं आपके साथ आके, तो वहाँ से अंदाज़ा हो जाता है कि एक फुट स्टेप्स जो हैं वो मिल जाते हैं स्टूडेंट्स को।
हम्म हम्म जी बिल्कुल।
तो जितने लोग अटेंड करते रहेंगे उनका एक एक्सपोजर होता है।
हम्म जी
वैसे देखिए ना, संडे का दिन है, एक ऑप्शन ये थी कि लोग सोते रहते और दूसरी ऑप्शन ये है कि लोग आके यहाँ पे इवेंट को अटेंड करें और लोगों से इंटरेक्ट भी करें और कुछ नॉलेज भी लें।
हम्म जी सर, बहुत शुक्रिया, thanks a lot, thank you.
शुक्रिया जी, thank you ji, thank you very much.